जारखन देश का पहला राज है जहां 100% scholarship में अपने बच्चों को बिदेश में पढ़ाई करने के लिए बेजता है और कोई हम bond नहीं लिखाते हैं कि तुमको मैंने एक करोड़ दो करोड़ रुपए तुमारे उपर खर्च की तुम पढ़ाई पूरी करने के बाद सरकार को सेवा देना बिल्कुल आप सोतंधर आप पढ़िए डिग्री लीजिए और समाज और राज और देश को आगे बढ़ाने में जो भूमी का है वो निभाए आज तक पचास बच्चे जा चुके हैं ये बहुत खुशी की बात है बहुत बहुत सुब कामना है इस उनिवरसिटी से भी एक बच्चा गया जो कभी सपने भी नहीं देखते सोचता था आज हम लोगों ने उतकरिस्विदाले सुरूप किये आज जिस तरीके से कंप्टिशन का दौर है सरकारी स्कुल की जो इस्तिती है वो भी पता है चुकिए मैं खुद सरकार का एक मुखिया होने के नाते बहुत ज जानते हैं लेकिन मैंने कहा वो सब चलने दो उसको हम डिस्टरब नहीं करेंगे साथ में एक ऐसी विवस्ता हम खड़ी करने जाने के प्रयास में हैं जहां दीरे दीरे वो विवस्ता इतनी मजबूत हो जाए कि जो विवस्ता पुरु से चली आ रही है वो स्वता समाप्त ह हो जाए कि आज उन स्कूलों में जो सिक्षक जाते हैं वो आयायम से हम लोग ट्रेणिंग करा करके उहां बेजते हैं जहारखन के जड़ को मजबूत करना है पत्ते और टहनी मजबूत नहीं हो सकते जड़ मजबूत होगा तब ही पेड़ मजबूत होगा जड़ में हमारी आने वाली पीड़ी को हमें इसकदर बनाना पड़ेगा कि वर्तमान समय परष्टिती के साथ वो आगे बढ़ पाए खड़ा हो पाए